चावल तो हर घर में बनाए जाते हैं और सबका अपना अपना तरीका होता है चावल बनाने का। जब भी आपके घर में कोई मेहमान आता है तो jeera rice हर घर में बनाया जाता है, लेकिन आज jeera rice को कुछ अलग तरीके से बनाकर तैयार करेंगे। सिंपल jeera rice की जगह अगर आप इस तरह से अपने मेहमानों को ये चावल बनाकर खिलाएंगे तो आपके मेहमान भी बहुत खुश हो जाएंगे। आप अगर इस तरह से बनाकर चावल खाएंगे तो यकीन मानिए आपके चावल बिल्कुल खिले खिले बनकर तैयार होंगे, वो आपस में बिल्कुल भी नहीं चिपकेंगे और टेस्ट में ये सिंपल jeera rice जो हम घर में बनाते हैं उससे भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो चलिए ये रेसिपी शुरू करते हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर रेसिपी पसंद नहीं आती है तो कोई बात नहीं, वीडियो को डिसलाइक कर दीजिएगा, पर कर ज़रूर दीजिएगा। और इन चावलों के लिए यहाँ मैंने बासमती राइस का इस्तेमाल किया है। अगर आप मोटे चावल भी बनाना चाहते हैं तो भी आपके जो चावल हैं इस तरीके से बनाने से एकदम खिले खिले बनकर तैयार होंगे। चावल बनाने के लिए यहाँ मैंने खुले मुंह का बर्तन लिया है। अब हम इसमें डाल देंगे पाँच गिलास भर के पानी। पानी का कोई नाप नहीं है, आप थोड़ा ज़्यादा ही पानी डालिएगा। आप पाँच की जगह छः गिलास भी पानी डाल सकते हैं, क्योंकि हमें चावलों को एकदम पानी के साथ खुला पकाना है। इससे क्या होगा, हमारा जो पानी है उसको तो हमें निकाल देना है चावल से, लेकिन जो चावल हैं एकदम अच्छे खिले खिले बनकर तैयार होंगे। बस पानी का आपको ध्यान रखना है कि पानी बिल्कुल भी कम ना रहे, भले ही पानी थोड़ा ज़्यादा रह जाए। तो दो गिलास चावल बनाने के लिए यहाँ मैंने पाँच गिलास पानी का इस्तेमाल किया है। पानी डालने के बाद अब गैस का फ्लेम ऑन कर देंगे और पानी को हमें बिल्कुल अच्छे से बॉईल करना है। पानी को हमें ढक्कन लगाकर बॉईल करना है ताकि पानी जल्दी से बॉईल हो जाए। तो चलिए अब चावल का नाप ले लेते हैं। उसी गिलास के नाप से यहाँ मैंने दो गिलास भर के चावल लिए हैं। अब हमें क्या करना है, चावल को बिल्कुल अच्छे से धो लेना है। ये देखिए चावल को मैंने बिल्कुल अच्छे से धो लिया है। तो चलिए अब पानी को चेक कर लेते हैं और देखिए पानी बिल्कुल अच्छे से गर्म हो गया है। अब हम इसमें चावल डाल देते हैं। आपको ध्यान रखना है पानी एकदम अच्छे से गर्म होना चाहिए जब आप इसमें चावल डालें। चावल डालते टाइम आपको ध्यान रखना है कि पानी अच्छे से बॉईल होना चाहिए। ठंडे पानी में आपको चावल नहीं डालने हैं, नहीं तो आपके जो चावल है वो खिले खिले नहीं बनेंगे, वो चिपक जाएंगे आपस में और अच्छे से भी नहीं पक पाएंगे। उनका जो टेस्ट है वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं आता है। इसलिए आपको ध्यान रखना है जब भी आप चावल डालें तो पानी बिल्कुल अच्छे से गर्म कर लें। अब हम इसमें डाल देते हैं थोड़ा सा नमक। थोड़ा सा नमक डाल देने से जो चावल है उनका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। लेकिन अगर आप मीठे के साथ ये चावल खाना पसंद करते हैं तो आप इसमें नमक मत डालिएगा। और चावल डालने के बाद चम्मच से एक बार बिल्कुल अच्छे से चावल को मिक्स कर देना है और बार-बार चम्मच का इस्तेमाल नहीं करना है, नहीं तो चावल टूट जाते हैं बार-बार चम्मच से मिक्स करने से।
तो देखिए तीन से चार मिनट हो गई है और चावल बिल्कुल अच्छे से पक गए हैं। एक बार चेक कर लेते हैं, इस तरह से हमें चेक कर लेना है। और देखिए चावल बिल्कुल अच्छे से पककर तैयार हो गए हैं। अब हमें क्या करना है, गैस का फ्लेम बंद कर देना है और चावल को एक छलनी में पलट देना है ताकि जितना इसमें पानी है वो सारा पानी निकल जाए। और ये देखिए मैंने चावल का सारा पानी निकाल दिया है और चावल जो है बिल्कुल अच्छे से खिले खिले बनकर तैयार हुए हैं। तो चलिए चावलों के लिए स्पेशल तड़का तैयार करते हैं। चावल को तड़का लगाने के लिए यहाँ मैंने देसी घी का इस्तेमाल किया है। आप चाहे तो तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन देसी घी से चावल में बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। एक बार बनाकर ज़रूर खाइएगा देसी घी में, फिर देखिएगा आपको पता चल जाएगा कि तेल और घी का टेस्ट कितना अलग है। मैंने यहाँ चार चम्मच भर के देसी घी डाल दिया है और इसको बिल्कुल अच्छे से हमें गर्म कर लेना है। तो देखिए घी हमारा बहुत अच्छे से गर्म हो गया था, तो मैंने गैस का फ्लेम बंद कर दिया है ताकि ज़्यादा गर्म ना हो जाए, तड़का हमारा जल ना जाए, इसलिए गैस का फ्लेम मैंने बंद कर दिया है। अब हम इसमें डालेंगे जीरा। एक चम्मच भर के मैंने इसमें जीरे का इस्तेमाल किया है, साबुत जीरा। और इसमें डाल देंगे हम थोड़ा सा कड़ी पत्ता, इससे इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा, ज़रूर डालिएगा। अब यहाँ मैंने इस्तेमाल किया है लाल मिर्ची। आप इसकी जगह साबुत मिर्ची का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन जो हरी मिर्ची होती है ना वो लाल हो जाती है, मैंने उन मिर्चियों का इस्तेमाल किया है इसमें। आपके पास अगर ये वाली लाल मिर्च नहीं है तो आप इसमें थोड़ी सी हरी मिर्ची भी डाल सकते हैं काट कर। और ये मैंने यहाँ डाल दिया है इसमें थोड़ा सा हींग, इससे जो है हमारे चावल बहुत ही अच्छे बनेंगे और उनमें खुशबू भी बहुत अच्छी आएगी। अब तड़के को हमें बिल्कुल अच्छे से फ्राई कर लेना है। यकीन मानिए इस तरह के तड़के वाले चावल अगर आप बनाएंगे तो अगर आपने सब्जी भी नहीं बनाई है तो बिना सब्जी के भी आप इन्हें बहुत खुश होकर खाएंगे, बहुत ही टेस्टी बनते हैं ये। तो देखिए तड़का हमारा जो है बिल्कुल अच्छे से फ्राई हो गया है। अब गैस का फ्लेम बंद कर देते हैं। अब इस तड़के को हमें बॉइल्ड चावलों के ऊपर डाल देना है। मैंने इसमें जो कड़ी पत्ते का इस्तेमाल किया है उसकी खुशबू चावल में बहुत ही अच्छी आएगी। आप कड़ी पत्ता ज़रूर डालिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। और इसमें हो सके तो थोड़ा सा हरा धनिया भी ऊपर से डाल लीजिएगा। मेरे पास नहीं था हरा धनिया तो मैंने नहीं डाला है, लेकिन अगर आपके पास हरा धनिया है तो हरा धनिया भी इसमें ज़रूर डालिएगा। अब सारे तड़के को हमें चावल के साथ बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर देना है। और ये देखिए एकदम खिले खिले और दूध जैसे सफ़ेद हमारे चावल बनकर तैयार हुए हैं। क्यों देखने से लग रहा है ना एकदम होटल और रेस्टोरेंट में मिलने वाले चावल जैसे। और दोस्तों इन चावलों को हम होटल में जाकर खाते हैं तो बहुत ही महंगे मिलते हैं, लेकिन घर पर इनको बिल्कुल आसान तरीके से बनाकर खाइएगा। और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। रेसिपी अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you.